आज की इस video में हम जानने वाले हैं, अगर आप Instagram यूज करते हैं और आपने Instagram और फेसबुक आईडी को दोनों को ही ज्वाइन कर रखा है, कहने का मतलब है अगर आप अपनी video Instagram पर डालते हैं तो वो फेसबुक पर ऑटोमेटो आ जाती है, तो इसे आप किस तरीके से बंद कर सकते हैं, चलिए जान लेते हैं।
करते रहो। कोशिश करते रहो। मैं तो कहता हूँ कोशिश।
इससे पहले अगर आप चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर दें और आपने अभी तक वीडियोस को लाइक नहीं किया है तो वीडियोस को लाइक कर दें। तो करना क्या है, आपको सिंपली प्रोफाइल पर सिंपली क्लिक करना है। उसके बाद में आपके सामने कुछ इस तरीके से आ जाएगी। तो आपके सामने ये थ्री लाइन का ऑप्शन मिल रहा है, इस पर आप सिंपली क्लिक करें तो आपको ये सबसे ऊपर वाला ऑप्शन मिल जाएगा सेटिंग एंड प्राइवेसी, इस पर आप सिंपली क्लिक करेंगे। उसके बाद में आपको यहाँ पर मिल जाएगा अकाउंट, ठीक है, इस पर आप सिंपली क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद में आपके सामने कुछ इस तरीके से आ जाएगा। तो आपको यहाँ पर ये ऑप्शन देखने को मिल रहा है, ये वाला, ठीक है, इस पर आप सिंपली क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद में आपके सामने फिर से इस तरीके से आ जाएगा। तो फिर आपको इसी पर सिंपली क्लिक करना है। तो चलिए मैं इस पर सिंपली क्लिक कर देता हूँ। उसके बाद में आपके सामने फिर कुछ इस तरीके से आएगा। अब आप इनमें से फेसबुक वाला ऑप्शन सिलेक्ट करेंगे, ठीक है। आपको ये फेसबुक अकाउंट है वो यहाँ से हटाना है, ठीक है। कहने का मतलब है अगर आप Instagram पर video डालते थे तो आपकी फेसबुक पर ऑटोमेटो पहुंच जाती थी, ठीक है, पर आप चाहते हैं कि फेसबुक पर वो हमारी video ना जाए, ठीक है, यानी कि Instagram तक ही सीमित रहे, ठीक है। इसी के साथ में जो भी फॉलोवर्स वगैरह हैं आपके Instagram पर वो सारे के सारे कुछ देख पाएंगे, ठीक है। कहने का मतलब है उसके बाद में आपकी रील है वो फेसबुक पर नहीं जाएगी, Instagram पर ही रहेगी और Instagram पर कोई भी आपकी प्रोफाइल के लिए या फिर आपकी रील के लिए देख सकता है, ठीक है। तो इसके लिए आपको सिंपली इसी पर ही क्लिक कर देना है। तो चलिए हम इस पर सिंपली क्लिक कर दिया है। क्लिक करने के बाद में आपके सामने फिर कुछ इस तरीके से आएगा, आप यहाँ पर ऑफ कर देंगे, ठीक है। तो हम यहाँ पर थोड़ा सा वेट कर लेते हैं, ये अभी ऑफ नहीं हो रहा। तो इसके लिए हमें करना क्या है, सिंपली यहाँ पर क्लिक करेंगे और ये ऑफ हो चुका है इस तरीके से, ठीक है। तो इस तरीके से आपको यहाँ पर ऑफ कर लेना है। उसके बाद में आप चाहें तो इसे हटा भी सकते हैं। अब जो आपकी फेसबुक प्रोफाइल है, ठीक है, अगर आप Instagram पर video अपलोड करेंगे तो वो आपकी फेसबुक पर नहीं जाएगी, ठीक है। इसी के साथ में आप शेयरिंग अकाउंट, ठीक है, इस पर आप सिंपली क्लिक करेंगे, इस पर आप सिंपली क्लिक कर देंगे तो आप यहाँ पर देख सकते हैं, जैसे कि अगर आप यहाँ पर कोई भी Instagram पर पोस्ट अपनी अपलोड करते थे स्टोरी, ठीक है, तो वो आपकी फेसबुक पर पहुंच जाती थी, तो आपको इसे ऑफ कर देना है इन परमिशंस को, ठीक है। तो इस तरीके से आप यहाँ पर ऑफ कर देंगे। इस पर आप सिंपली क्लिक करके भी देख सकते हैं, फिर वो ओपन नहीं होगी, ठीक है। तो कहने का मतलब है अब पूरी तरीके से यहाँ पर ऑफ हो चुकी है। इस पर आप सिंपली क्लिक करके और आप एक बार चेक कर लीजिएगा, कहीं ऐसा ना हो आपने परमिशंस को ऑफ ही नहीं किया हो सही तरीके से, ठीक है। तरीके से आप यहाँ पर कर सकते हैं। Video अगर आपको अच्छी लगी वीडियोस को लाइक।